इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा After Effects के सारे लूप एक्सप्रेशन जिससे हम अपनी इस एनिमेशन को सीमलेसली लूप करेंगे अब मोशन डिजाइनिंग के वरकफ्लो में अकसर हमें अपने एलिमेंट्स में अब यहां बेस्ट के अपनी पूरी टाइमलैन में कीफ्रेम से लूप करने बैटें तो यह काफी टाइम टेकिंग प्रॉसेस होगा एक्जामपल के साथ समझाता हूँ लेट्स ओपन After Effects अगर आप साथ में प्रेक्टिस करना चाते हो तो इस प्रोजेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो यहां हमारी फर्श कॉम्पोजिशन के अंदर हम अपनी फिशर्मान कॉमप में जाएंगे अब यहां बेसिक अनिमेशन अलरड़ी एडिड है तो इन लेयर्स की कीफ्रेम्स को देखने के लिए हम इन सब को सिलेट करेंगे और अपने कीबोड पर यू प्रेस करेंगे अब अगर आपको expressions के बारे में कुछ नहीं बता है तो इन कीफ्रेम्स को लूप करने के लिए आप simply इस timeline में इनको copy-paste करोगे तो यह इतना भी time consuming process नहीं है बट आगे जाके इस process में काफी दिक्कते आती है मानलो अगर हमें इस animation की speed तेज करनी पड़ जाए तो हम यह इन सारे कीफ्रेम्स को select करेंगे और alt press करेंगे और इस animation duration को छोटा करेंगे और यहां फिर हमें और कीफ्रेम्स copy-paste करने बढ़ेंगे और ऐसा करने से कीफ्रेम्स हमारे frame से भार भी आ सकते हैं अब इस process में अगर हमें बाद में कोई animation change करनी हो तो हमें इन सारे कीफ्रेम्स को delete करना पड़ेगा और अपने main कीफ्रेम्स को change करके उनको वापस से copy-paste करना पड़ेगा तो यह मेरे हिसाब से काफी दिक्कत वाला process है तो इसी process को sort करने के लिए हम अपने loop expressions यूज़ करते हैं जिससे हमारा loop काफी जल्दी और non-destructive way में बनता है यह expression हमारे सारे कीफ्रेम्स की animation को last कीफ्रेम्स के बाद कुछ इस तरह से वापस से चलाता रहता है हम यहां इस top watch पर alt दबा कर click करेंगे और यहां हम अपना expression type कर सकते हैं I'll add loop out और brackets के अंदर हम inverted commas में लिखेंगे cycle और अब इसको apply करने के लिए हम कहीं भी बाहर क्लिक करेंगे और अब हमारा hand motion अपने कीफ्रेम्स के बाद भी अपने आप loop होता रहेगा यहां यह seamlessly loop होगा क्योंकि हमारा first keyframe और last keyframe same है अगर मैं यहां अपने last keyframe को delete करूँ तो यहां आप देख सकते हो कि यह expression अपने last keyframe के बाद सीधा अपने पहले वाले keyframe पे जाके animation को चालू करता है I'll copy this keyframe and place it back here और अब हम इस expression को अपनी puddle layer की rotation में add करेंगे और यहां हमारे paddles भी अब loop हो रहे हैं बढ़ अगर मैं यह expression अपनी hat की position में add करूँ जहां सिरफ दो ही keyframes हैं तो वहां हमारा loop seamlessly work नहीं करेगा यहां हमें अपनी hat में कुछ इस तरह का back and forth loop motion चाहिए तो वो करने के लिए हम अपना दूसरा expression यूज़ करेंगे यह expression हमारे last keyframe के बाद हमारी animation को reverse में लेके जाता है और फिर वापस से इस तरह का back and forth movement देता रहता है just like a ping pong ball in table tennis let's add it in our hat और अब हमारी hat की animation seamlessly loop हो रही है now let's copy this expression in rest of our properties with keyframes और अब हमें अपनी animation में कुछ भी change करने के लिए सिरफ अपने main keyframes को change करेंगे और वो change फिर अपने आप loop हो जाएगा तो अब अगर हम अपना motion देखें तो यहां यह movement काफी जादा ही synchronized है और यह movement थोड़ी robotic feel दे रही है जिसे कोई robot चप्पू चला रहा हो अब human body थोड़ी fluidly move करती है जहां सबसे पहले एक leading body part move करता है और फिर बाकी के body parts उस movement को बाद में फिर follow करते हैं तो अब इसमें natural animation देने के लिए हम इन keyframes को अपनी timeline में थोड़ा offset करेंगे तो हमारी movement चालू होगी body से और हमारा head थोड़ा late move करेगा तो यहां हम अपनी hat के keyframes को 3 frame आगे कर देंगे by clicking on position and pressing alt and right arrow key 3 times similarly हम यह अपने legs के position को 6 frames आगे करेंगे by pressing alt plus arrow key 6 time अब हम अपने hand controller layer के keyframes को 10 frames आगे करेंगे by pressing alt plus shift plus right arrow key once और last में हम अपने paddle frame के keyframes को 12 frame आगे कर देंगे तो अब सबसे पहले हमारी body move होगी और फिर उसके बाद हमारे sir फिर लाते हैं और फिर last में अपने हाथ और चपू now it's looking way better बढ़ यहां शुरुआत में animation नहीं हो रही है क्योंकि हमारा loop out expression हमारे last keyframe के बाद ही सारे keyframes को loop करता है अब इस दिक्कत को solve करने के लिए सबसे easy तरीका है कि हम इन सारी keyframes को पकड़के पीछे shift कर दें बढ़ उससे हम अपने keyframes नहीं दिखेंगे और उनको edit करने के लिए हमें बार बार इनको बार निकालना पड़ेगा और वापस से edit करके इनको अंदर करना पड़ेगा तो यह तरीका वापस से थोड़ा एक्टिक है बढ़ हमारे पास एक और तरीका है इसको loop करने का loop in expression यह सेम ही तरीके से काम करता है बस यह एक keyframes को चालू होने से पहले वाले time में ही loop करता है और last keyframe के बाद यह रुख जाता है तो इसको use करने के लिए हम अपने keyframes को timeline में आगे shift कर सकते हैं बट फिर हमारी animation last keyframe के बाद stop हो जाएगी तो इसका solution क्या है अगर मैं इन दोनों expression को यहाँ add कर दूँ loop in cycle प्लस loop out cycle तो यहां हमारी value अपने keyframes पर double हो जाएगी क्योंकि हमने इन दोनों expression को यहाँ पर add कर दिया और अगर हमारी keyframe की value यहाँ double हो गई है तो अब हमारी बाकी की animation भी उसी double वाली keyframe value पर चलेगी क्योंकि हम इन दोनों expression को यहाँ पर add कर रहे हैं तो basically ऐसे हो नहीं पाएगा तो इसको सही करने के लिए हम अपनी keyframes की value को अपनी current values से minus कर देंगे by typing here minus value तो जो अब double हो रही थी वो अब वापस से normal हो गई है और हमारी animation keyframes से पहले भी चलेगी और keyframes के बाद भी now we can save this expression with this free third party extension call mute from mogara factory we'll select our property और यहाँ हम इस folder के अंदर जाके इस grab tool पर click कर देंगे now we can rename this expression और अब यहाँ हमारे software के अंदर save हो गया इसको apply करने के लिए हम पहले अपनी property select करेंगे और फिर यहाँ आँकर इस पर double click करेंगे now this is not a paid promotion for this mute extension it's just a free tool that you can use to save your expressions inside this software अब हम अपने सारे expression को similar तरीके से change करेंगे ताकि हमारे keyframes के पहले भी animation चलता रहे make sure जहाँ हमने ping pong expression यूज किया है मा हम पिंग पॉंग याड़ करें and now let's compare आर robotic animation with this one यहाँ clearly हम देख सकते हैं कि right वाली animation जहाँ हमने keyframes को थोड़ा सा offset किया है वो जादा natural movement दे रही है now let's come back to our boat composition और यहाँ हम अपने बाकी के loop expression को explore करेंगे यहाँ हम अपनी boat को ऊपर की तरफ जादावा movement देंगे और I want कि इस boat का movement इसके चप्पू के चलने पे थोड़ा सा तेज चले और जब यह ऊपर जाके frame से गायब हो जाए तो उसे टाइम एक नई boat नीचे से वापस से frame में आ जाए तो यह करने के लिए हम यूज करेंगे offset effect we'll go to effects, distort, offset now let me show you how it works अगर मैं यहाँ इसका y-axis change गरूँ तो हमारी boat यहाँ नीचे से वापस से frame में आ रही है and that is exactly what we want तो यहाँ हम इसको animate करेंगे using keyframes अपने पहले frame पे जाएंगे we'll add a keyframe here और 2 second के बाद हम इसकी value कर देंगे 100 पे and we'll select this keyframes and we'll apply easies by pressing F9 now I want कि यह ऐसे ही उपर की तरफ लूप में animate होता रहे तो अगर मैं यहाँ loop out cycle लालू तो यह काम नहीं करेगा और ping pong भी इसको बस उपर नीचे ऐसे move करता रहेगा तो यहाँ हमारा तीसरा loop expression काम हैगा that is loop out offset यह expression कुछ इस तरह से हमारे keyframe में same value add करता रहता है let's add this expression तो यहाँ यह basically हमारे keyframe की value को अपने last keyframe के बाद add कर जा रहा है यानि अगर हमारे first keyframe की value यहां 300 है और second वाले keyframe की value 100 पे तो यहां 200 pixel का difference है तो यह expression हमारे हर 2 second के बाद अपनी value से 200 minus करतेगा तो यहां 4 second पर अपनी value हो जाएगी minus 100 पे और 6 second पे हम देख सकते हैं हमारे value हो गई है minus 300 पे तो यह expression हमारे keyframes के same intervals में same value को minus करता हूँ चला जा रहा है अब अगर हम preview करें तो it's looking good बट मैं यहां देख सकता हूँ हमारी boat की speed बीच में एकदम से 0 हो जाती है I want कि हमारी boat में हमेशा थोड़ी बहुत movement रहे है क्योंकि जो हम चपू चला रहे हैं उसका momentum थोड़ी दिर तक boat में रहना चाहिए ऐसा नहीं होता कि हमने एक बार चपू चलाया और उसके बाद boat रुग गई हलकी बाद boat चलती रहनी चाहिए तो हम इन keyframes को select करेंगे और अपने graph editor में जाएंगे और यहां हम अपने speed graph में भी देख सकते हैं कि हमारी boat बीच बीच में 0 speed पे आ रही है तो इसको solve करने के लिए हम इन दोनों को select करेंगे और यहां right click करेंगे and we'll choose keyframe velocity और यहां अपनी incoming velocity में 50 आड़ कर देंगे और same अपनी outgoing velocity में भी आड़ करेंगे और अब हम देख सकते हैं कि हमारी speed की minimum value ऊपर उठ चुकी है 0 से 50 pixel per second पे और अब हमारी boat की animation लग रही है मज़ेदार और realistic इसको थोड़ा सा और adjust कर सकते हैं and that is it our animation is now done using three different looping expressions अब last में हमारा loop out continue expression है अब जैसे मारा offset keyframes के बाद यहां same value आड़ कर रहा है यह भी sort of वैसे ही काम करता है but instead of all keyframes यह सिरफ last के keyframe की speed को loop करता है तो यहां हमारे keyframes की animation के बाद normal last keyframe की speed को सीधा जलाता रहेगा in fact अगर मैं इसकी velocity को यहां वापस से 0 पे ले आऊ तो यह अपने last keyframe की speed को account में लेते वे यहां रुक जाएगा बढ़ अगर मैं अपने keyframes को linear कर दूँ तो यहां हमारी layer की movement में चलता चला जाएगा और हम अपनी animation की speed को इस last keyframe की placement से change कर सकते हैं तो हमारी boat अब last keyframe की movement के साब से अपते चलेगी बढ़ यह loop out continue expression बहुत कम use होता है बढ़ there can be a situation जहां आपको इसकी ज़रूरत पड़ सकती हो Now these were the four loop expressions जो आप अपने project में looping animation एड़ करने के लिए use कर सकते हो यहां अगर हम अपने next comp में आए तो यहां पर मैंने कुछ keyframes आड़ किया है मैं चाहूंगा कि आप अपने आपको test करने के लिए इसमें looping animation एड़ करो और इस clock को कुछ इस तरह से चला के दिखाओ और कोई भी confusion हो तो वो आप मुझसे नीचे comment section में पूछ सकते हो I'll make sure to answer them all इसके लावा इस वीडियो में use किया जाने वाले सारे expression में नीचे description में आड़ कर दिया है तो आप वहाँ से copy कर सकते हो और अपनी library में add कर सकते हो और ऐसी वीडियो देखने के लिए और मुझसे support करने के लिए आप इस वीडियो को like कर सकते हो और इस चैनल को subscribe and I'll see you in the next one